नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel hashtag class ten पर। दोस्तों मैं हूं सूरज शर्मा और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं केमिस्ट्री का चैप्टर 1 का पार्ट नंबर 6। दोस्तों इस पार्ट में मैं आप लोगों के साथ डिस्कशन करने वाला हूं प्रतिस्थापन अभिक्रिया और द्विविस्थापन अभिक्रिया के बारे में, परिभाषा और इसका एग्जाम्पल बहुत ही सटीकली बताऊंगा। दोस्तों यदि चैप्टर 1 का पार्ट 1, 2, 3, 4, 5 नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं उसका लिंक डाल दूंगा, वहां से आप लोग जाकर के देख सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को शानदार तरीका से शुरुआत करते हैं। दोस्तों प्रतिस्थापन अभिक्रिया, जिसे इंग्लिश में Substitution reaction कहते हैं, यानी प्रतिस्थापन अभिक्रिया किसे कहते हैं, बहुत बार ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है दोस्तों। तो लिखेंगे वैसी रासायनिक अभिक्रिया, वैसी रासायनिक अभिक्रिया जिसमें किसी यौगिक में, जिसमें किसी यौगिक में उपस्थित किसी तत्व का प्रतिस्थापन दूसरे तत्व द्वारा होता है उसे प्रतिस्थापन अभिक्रिया कहते हैं। नहीं समझ में आया दोस्तों? वैसी रासायनिक अभिक्रिया जिसमें किसी यौगिक में, यौगिक किसे कहते हैं, जिसमें दो या दो से अधिक पदार्थ हो, एक पदार्थ ना हो, दो या दो से अधिक पदार्थ हो, तो वह हुआ यौगिक। तो जिसमें किसी यौगिक में उपस्थित किसी तत्व का प्रतिस्थापन दूसरे तत्व द्वारा होता है उसे प्रतिस्थापन अभिक्रिया कहते हैं। जैसे Zn plus H C L arrow Z N C L two plus H two. Z N यानी कि जिंक है दोस्तों, जिसे यानी कि ये एक सॉलिड ठोस पदार्थ है, और एच सी एल यानी क्लोरीन है, हाइड्रोजन है, ये दोनों मिलके एक लिक्विड बनाता है यानी कि तरल पदार्थ, ठीक है। तो ये तरल पदार्थ है और Z N C L two ये भी तरल पदार्थ है और एच टू जो है वह आपका गैस है। अब देखिए दोस्तों, कहता है किसी, यहाँ से समझिए, किसी यौगिक में, यानी ये आपका एक यौगिक हो गया क्योंकि इसमें दो या दो से अधिक पदार्थ है, तो किसी यौगिक में उपस्थित किसी तत्व का प्रतिस्थापन, इसमें कौन कौन सा तत्व उपस्थित है, हाइड्रोजन और क्लोरीन, दो तत्व उपस्थित है इस यौगिक में, ठीक है। ये क्या है, यौगिक है दोस्तों, क्या है, यौगिक है। इस यौगिक में क्या है, हाइड्रोजन और क्लोरीन। तो किसी यौगिक में उपस्थित किसी तत्व का प्रतिस्थापन, इसमें से यदि कोई तत्व हट जाता है बनने के बाद, क्रिया होने के बाद, तो उसे हम प्रतिस्थापन अभिक्रिया कहते हैं। कैसे देखिए, ये एक यौगिक है और इसमें जब हम इसके द्वारा एक तत्व के द्वारा रिएक्शन होता है तो दोस्तों देखिए Zn अकेला है, इसके साथ Cl आ गया, यानी Z N C L two zinc chloride. ये दोस्तों अनुसूत्र होता है, यदि आप नहीं देखे हैं तो आप जाकर के प्लेलिस्ट में जरूर देख लीजिएगा इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, या फिर लिखिएगा सर्च में, यूट्यूब के सर्च बॉक्स में इलेक्ट्रॉनिक विन्यास By Suraj sir, मेरा वीडियो आपको मिल जाएगा।
तो दोस्तों जब ये दोनों रिएक्शन करता है तो क्या बनता है, Z N C L two, और इससे देखिए एक तत्व हट जाता है हाइड्रोजन। इस तरफ बाएं तीर के बाएं तरफ देखते हैं यौगिक में हाइड्रोजन और क्लोरीन दोनों एक साथ है, और तीर के दाहिने साइड में जब इस दोनों में रिएक्शन होता है, अभिक्रिया होता है, तो दोस्तों हाइड्रोजन जो है हट जाता है और क्लोरीन इसके साथ जुड़ जाता है। यानी किसी यौगिक में उपस्थित किसी तत्व का यहाँ पे प्रतिस्थापन हो जाता है, हट जा रहा है, एक दूसरे से क्या होता है, प्रतिस्थापन हो जाता है। तो ऐसी अभिक्रिया को प्रतिस्थापन अभिक्रिया कहते हैं। उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा। एक और एग्जाम्पल देख लेते हैं जिससे आपको पूरा क्लियर हो जाएगा। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, देखिए ये एक एग्जाम्पल फिर से लिया मैंने। ये एक यौगिक है और इस यौगिक में दो तत्व है, ऑक्सीजन और हाइड्रोजन, और सोडियम एक अलग तत्व है। तो ये किसी यौगिक में लिखा हुआ, किसी यौगिक में उपस्थित किसी तत्व का प्रतिस्थापन, यदि इस यौगिक से कोई भी तत्व हट करके इसके साथ जुड़ जाता है यानी प्रतिस्थापित हो जाता है दूसरे तत्वों द्वारा, तो उसे हम प्रतिस्थापन अभिक्रिया कहते हैं। तो ये यौगिक है और ये एक दूसरा तत्व है दोस्तों। इस यौगिक में हाइड्रोजन और ऑक्सीजन है और ये सोडियम जो है Na, ये अलग तत्व है, दूसरा तत्व है। इसके साथ हाइड्रोजन और ऑक्सीजन दोनों प्रतिस्थापित हो जाता है इस यौगिक से, तो इसे ही हम कहते हैं प्रतिस्थापन अभिक्रिया। ये यौगिक है, इस यौगिक में हाइड्रोजन और ऑक्सीजन है, ये दोनों जो है इस दूसरे तत्वों के साथ प्रतिस्थापित हो जाता है, यानी कि दोनों के साथ स्थापित होने के बाद NaOH बनाता है, सोडियम हाइड्रोक्साइड। देखिए NaOH, तो ये प्रतिस्थापित हो जाता है दूसरे तत्वों के साथ। इस दोनों में हाइड्रोजन ऑक्सीजन जो है दूसरे तत्वों के साथ, यानी दूसरा तत्व सोडियम है, इसके साथ प्रतिस्थापित हो जाता है। इसे ही हम कहते हैं प्रतिस्थापन अभिक्रिया। उम्मीद करता हूं कि प्रतिस्थापन अभिक्रिया अब आप लोगों को क्लियरली समझ में आ गया होगा। चलिए अब देखते हैं दोस्तों द्विविस्थापन अभिक्रिया किसे कहते हैं। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, द्विविस्थापन अभिक्रिया किसे कहते हैं, इसे इंग्लिश में double displacement reaction कहते हैं। ठीक है, द्विविस्थापन अभिक्रिया किसे कहते हैं, इसका परिभाषा क्या है, ध्यान दीजिएगा। वैसी रासायनिक अभिक्रिया जिनमें दो यौगिक अपने तत्वों का आदान प्रदान करके नए यौगिकों का निर्माण करते हैं उसे द्विविस्थापन अभिक्रिया कहते हैं। नहीं समझे? वैसे रासायनिक अभिक्रिया जिनमें दो यौगिक अपने तत्वों का आदान प्रदान करके नए यौगिकों का निर्माण करते हैं उसे द्विविस्थापन अभिक्रिया कहते हैं। एग्जाम्पल से आप लोगों को क्लियरली समझ में आ जाएगा, ध्यान दीजिएगा दोस्तों। जैसा कि आप लोगों को स्क्रीन पे दिख रहा है कि एक आदमी काला टोपी वाले हैं और एक लाल टोपी वाले आदमी हैं। दोनों जब आपस में अभिक्रिया करता है तो एरो लगा करके देखिए, काले टोपी वाले आदमी के सिर पे लाल टोपी चला जाता है और जिसके सिर पे लाल टोपी था उसके सिर पे काला टोपी चला जाता है। दोस्तों यही आपका बहुत ही शानदार एग्जाम्पल है। अब ध्यान से बोर्ड पे देखिए, एक ये हो गया एक यौगिक और ये हो गया दूसरा यौगिक। कहता है ना दो यौगिक, दोनों यौगिक जब अभिक्रिया करता है तो क्या होता है कि Cu के पास दोस्तों S चला जाता है और H2 के पास जो है वह SO4 चला जाता है। क्या चला जाता है? H2SO4 और Cu के पास चला जाता है S। ध्यान दीजिएगा, जब दोनों आपस में रिएक्शन करता है तो दोनों आदान प्रदान कर लेता है। ये वाला Cu के पास S को भेज देते, भेज देता है, सिर्फ S को, ठीक है, और H2 के पास जो है ये सिर्फ S है और यहाँ पे SO4 सभी साथ में है दोस्तों। SO4 एक साथ हुआ और S एक अलग तत्व हुआ। तो Cu के पास, पास जो है ये यौगिक S को भेज देता है, आदान प्रदान कर लेता है, और H2 के पास आ जाता है SO4। H2 के पास क्या आ जाता है? SO4 आ जाता है। यहाँ ध्यान से देखिए, यही है एक काला टोपी वाला आदमी और लाल टोपी वाला आदमी। काला टोपी वाला आदमी के पास जैसे लाल टोपी चला जाता है और लाल टोपी वाले आदमी के पास जैसे काला टोपी चला जाता है, यानी दोनों में आदान प्रदान हो जाता है दो यौगिक में। यही आपका द्विविस्थापन अभिक्रिया है दोस्तों। उम्मीद करता हूं कि बहुत ही शानदार तरीका से आप लोगों को प्रतिस्थापन अभिक्रिया और द्विविस्थापन अभिक्रिया आप लोगों को समझ में आ गया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर करें और हमारे चैनल पर आप नए सब्सक्राइबर हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। और हमारे चैनल को पहले से सब्सक्राइब किए हैं तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।